हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो ओवर्स चैनल, मैथमेटिक सक्सेस हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे कोशन्स कोशन्स के सिरीज कुछ हमने डिस्कस कर ली थी एक टाइप के कोशन्स हम डिस्कस कर चुके हैं आप दूसरे टाइप के कोशन्स देखेंगे जिसे बेस कोशन्स आपके पेपर में आ सकते हैं ठीक है तो देख लेते हैं किस टाइप से कोशन्स हो सकते हैं तो यहाँ पे जो हमारा यह कोशन्स है अगर आप पहली बार चैनल पे आये हैं तो आप पहले यह क्लास मत देखिए जा करके पहले वाली class देखिएगा तभी ये देखिएगा तो आपको चीजे clear होंगी ठीके प्लेलिस्ट बनी हुई है 1 से लगा करके वारा तेरा जो भी class हो चुकी है वो सारी class एक playlist में आपको मिल जाएंगी आप वहाँ से देखिए पहली class से देखिए तो आपको चीजे समझ में आएंगी ठीके तो यहां पर मारा जो question है यह है 2x plus 5 और factorial 3 ठीके इसको cube मत पढ़िएगा factorial 3 ठीके आपको बताया था हमने इसे पहले मतलब कल नहीं कल तो practice question थे उससे पहले भी practice question थे जो video थी जब हमने factorial polynomial नाम पढ़ा हुआ है ठीके उस वहाँ पर बताया था आपको कि जो है किस type से इसको खोलते हैं तो आपको बताया था कि पहले x फिर उसी x से कम होता जाता x minus 2 ठीके जिसे 6 का factorial 2 लिखना है तो 6 लिखते थे 6 में से 1 कम लिखते थे 5 और इंटू में फिर एक कम कर देते थे और इसी type से तो लिखते थे जितने यहाँ पर लिखा होता तो उतनी बार मतलब यहाँ पर करते थे तो उसी type से यहाँ 3 बार लिखा है तो आपको कितनी बार करना है 3 टाइमस करना है कैसे करना है तो देखते हैं 2x plus 5 लिखा है देखे हमको बाकी term constant term से कोई मतलब नहीं हमको सिर्फ x में minus करना है ठीक है जब 6 of factorial लिखा होता तो यहाँ पे यही x होता है ठीक यहाँ पे x दिया हुआ है तो हम इसको ले करके चलेंगे ठीक है तो पहला term यही लिख लिया ठीक पहले x ही तो लिखते हैं आप देखेगा formula तो आपको समझ में आएगा दूसरे में हम लोग x minus 1 लिखते हैं तो इसमें x कहां है यह है तो इसकी जिगे पर x minus 1 कर दिया इंटू फिर x minus 2 लिखते हैं यही तो लिखते है जैसे 6 of factorial 3 है तो 6 लिखा पहले में वही लिख दिया तो यही लिख दिया फिर दूसर में से minus 2 करेंगे ठीक है इस type से इसको open करेंगे open करने के बाद यह as it is रहेगा यहां पर जब खोलेंगे bracket तो यह 2x minus 2 plus 5 होगा तो 2x और minus 2 plus 5 मिलके plus 3 हो जाएगे ठीक है minus 2 गया भाई 5 में से 2 plus 3 बचा और जब इसको खोलेंगे तो यह होगा 2x minus 4 plus 5 minus 4 plus 5 plus 1 बचेगा तो इस हमारा answer हो जाएगा इस type के अगर questions आपको दिये जाएं तो आप x वाला भी खोल पाएं ठीक है इतनी सीज़े clear हो गई होगी second question देखते हैं जो second question है हमारा 3x minus 4 of factorial minus 2 यह reciprocal factorial होता है ठीक है reciprocal कैसे निकालते हैं इसका formula अलग है इसको one upon में करके निकाला जाता है ठीक है one upon में कैस निकाला जाता है इसका formula हम already discuss कर चुके हैं तो आप वहाँ पर जा करके देखिए हमने आपको बताया भी था कि जब बलब reciprocal नहीं होगा तो आप cable minus करेंगे reciprocal में जस्ट उल्टा होता है factorial का जैसे इसमें minus 1 minus 1 करते हुए जब plus में power थी ठीक है और जब minus में होगी तो हम लोग क क्या करेंगे वन अपॉन में लेके जाएंगे और एक्स माइनस वन कीजिए एक्स प्लस वन करेंगे ठीक है बाकी एज इस रहेगा तो कैसे करेंगे देखते हैं इस question को समझते हैं यह 3x-4 of factorial minus 2 दिया हुआ है ठीक है ठीक है बाकी नॉर्मल में चलाइए तब भी कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए अगर आपका माइन चलता है तो ठीक है तो यहाँ पे 3x-4 of factorial minus 2 पूछा गया है रेसिफोकल दिया हुआ है रेसिफोकल of factorial निकालना है तो कैसे निकालेंगे पहला तो one upon में लिख लेना है जो function ह ठीक इसमें क्या करना है plus 1 तो 3x की जिगा है कितना है x plus 1 जितनी बार लिखा उतनी बार टम लेंगे ठीक है यहाँ पे plus 2 ठीक है एक बार plus 1 वाले जिसे यहाँ पे लिखा होता x और factorial minus 2 तो क्या करते x plus 1 और x plus 2 वहाँ पे पहले x लिखते थे फिर x minus 1 लिखते थे formula देखेग वाले हैं अगर नोट्स बनाया है तभी समझ में आएगा वना फिर वीडियो चलाओ पीछे का तब देखो फिर समझो और क्या कह सकते हैं है ना नहीं बनाने का नोट्स का नतीजा बहुत बुरा होता है इसलिए नोट्स बनाया करो ताकि चीजें दुवारा देख देखके ह आजाएं साथ में वीडियो को रोक के देखना बाद में बाद यह मसूस में कि बाद में देख लेंगे ठीक है तो 3x प्लस 3 की मुटिप्लाइ करी 3 बन जा 3 माइनस 4 ठीक है 3x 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 माइनस 1 यह 3x माइनस 1 लिख दिया यहां 3x प्लस 3 प्लस 4 तो 3 प्लस 4 7 हो गया तो मैंने य 10 का 2 आएगा ठीक है देखें माटिप्लाइ जब खोलेंगे ठीक है तो यही आंसर हो गया इतना इसी सा कोशन था ठीक है इसी टाइप से आपके लिए 2-4 कोशन है हम खुझ से दे रहे हैं आप लोग करेंगे मुझे बहुत अच्छा लगता है कुछ बच्चे आंसर देते है देली ठीक है तो जो बे आएब हमेने का था की नाम बोलेंगे तो मैं कल आम बतांगी आपको जिसने घ्यलिश दिये थे पिसले कोशन के मुझे ध्यान नहीं झालुए थिक है इसले मैं देखक कर कि बताओंगी कि मभलब किसने-किसने आंसर दिये थे और एगले वीडियो मे ठीक है कल हमारी लाइफ भी है अगर आप आना चाहें तो आएं कोशिस करूंगी कि मैं लाइफ आऊं और बहुत कुछ बताना है लेकिन लग देखते हैं ठीक है फिर वो जो होगा देखा जाएगा ठीक वो कम्यूटी में पड़ा हुआ है आप वहां से जा करके देख सकते हैं कि मतलब आने वाले हैं शायद आएंगे या नहीं आएंगे पता नहीं ठीक है सोचे तो यही अभी तक किया आना है ठीक तो यहाँ पे आपके लिए कोशिन है फाइफ एक्स बहुत जादा वेट कर रहे हैं लोग कि कितनी जल्दी रहती है ना दूसरों के बारे में जानने क 5x-4 of factorial 4 ठीक है एक कोशिन यह है आपके लिए दूसरा कोशिन है यहाँ पे लिखती हूँ 3x-2 of factorial minus 3 8x-2 of factorial minus 2 3x-4 of factorial plus 4 of factorial 4 ठीक है आप यह सब सवाल में इसलिए दे रहे हैं है multiply तो करनी नहीं है आपको जो मार multiply चार बार करनी है तो आपको परिशानी होगी ठीक है तो बिलकुल एजी सा खोलना है आप अगर यह कोशन लगा लेंगे इतने तो आपकी प्रैक्टिस इतनी हो जाएगी फिर आपको देखना नहीं है चैप्टर ठीक है चैप्टर कंप् चैप्टर कंप्लीट हो गया चलो अब इससे छुटी मिल गई हमको कुछ आता है इसमें हमको पता चल जाता है इससे यह ठीक है यह मैंने एक्सरसाइस से कोशन्स उठाए हैं ठीक है मैंने खुद के नोट्स हैं मैंने खुद लिखाया जब पढ़ा तब लिखा मतलब जब पहले की नोट्स हैं तो आपको इसी से पढ़ा रहे हैं आपको जहां पर दिक्कत हो आप पूछ लीजेगा ठीक है यह हमने बताई भी थी स्लैबस उसी वही बुक के कोशन्स हैं ठीक है उन्हीं बुक्स के ठीक है मेरे बास जो बुक्स हैं सारी जितनी बुक्स है विनोत इसे करेंगे अब हम सिंपल जंजट वंजट नहीं बताएंगे आपको सिर्फ इतना बताएंगे जो आप ध्यान रखें ठीक है अगर किसी का मतलब मैं बताऊंगी पूरा तो आपको समझ में वैसे भी नहीं पता है तो इसलिए इस टाइब से बता रहे हैं जो आपको समझ म होंगे याद है कि नहीं लिखते थे ना याद है कि नहीं याद है ना याद हो तो अभी याद कर लो ठीक फिजिक्स के मैथ उन सम्में लिखते थे डी बाई डी एक्स लिखते थे अगर इंट्रिकेशन हो जाए तो यह हट जाएगा ठीक तो हम लोग क्या करेंगे सिंपल सा तो आपको इतना द्यान लखेगे बस आपकी सारी question आराम से हो ठीक है तो देखते हैं इस कोशन में दिया हुआ है आपको बताया अभी बताया था हमने फैक्टोरियल क्या होता है अगर एक्स का एक्स ऑफैक्टोरियल टू आपसे वोला जाए तो आप यही तो लिखेंगे पहले एक्स को फिर एक्स से माइनस वन अभी पिछे समझाया था यही यहाँ पे दिया हुआ तो इसकी एक्स ऑफैक्टोरियल टू लिख सकते है इह नहीं आप खुद से बोलिए लिख सकते हैं ना एलख shaped और अनए तो यह लिख दिया हमने थीक है फिर आप हमने मत करें ठीक है हम inverse लेके गए हैं आप inverse मत लीजी यहाँ पर डेल्टा ओफ fx ही रखिए ठीक डेल्टा ओफ fx ही रखिए तो यहाँ पर जब हम integration करेंगे देखिए मैं फिर से लिख रही हूं यहाँ पर आपको समझ में आये ताकि ठीक है डेल्टा ओफ जो यह fx है x of factorial 2 ठीक है यही तो लिखा हुआ है x of factorial 2 तो दोनों तरफ integration कर दिया कोई दिककत आपको भी बताया कि integration fx डेल of fx का fx हो जाएगा हो गया आपको पता है कि अगर x का integration होता है तो क्या आता है x square upon 2 आता है और अगर x square का integration होता है तो क्या आता है x cube upon 3 यही तो आता है मतलब अगर formula नहीं पता है तो बता दें आज जितनी power होती है उसमें एक जुड़ जाती है और वो power नीचे आती है मतलब x की power n का अगर करा जाए तो x की power n plus 1 upon n plus 1 ठीक है फैक्टोरिल नहीं है x की power n plus 1 upon n plus 1 यही तो आता है मतलब यहां पर अगर 2 था तो power 3 होगे upon में 3 आ गया जितनी power आई इतनी upon में आईगी ठीक है तो यहां पर जब हम x of factorial 3 का integration करेंगे तो x of factorial 3 upon 3 आएगा की नहीं आएगा की नहीं कुछ से बताईए ठीक तो यही लिखना है ठीक इतना ही यही हमने आप लिखा हुआ है आपको बाखी ध्यान देने की जरूरत नहीं है ठीक इतना नोट कर लिया अब हम फिर x की यह खोल देंगे जैसे अभी भाई खोल के लिखा था उसको फिर लिखा था अब इसको खोल देंगे तो तीन बार करना है तो x फिर दूसरे में x-1 x-2 देखें कमेंट जरूर को कि बताया करिए वीडियो कैसा लग रहा है ठीक है मतलब समझ में आ रहा है या नहीं वीडियो चाहिए चाहिए बुरा लगे है आप समझ में आना चाहिए ठीक है तो यहा अब यह फर्मूला अगर आपने मलब लिखे होंगे नोट्स तो और मलब लिखा ही नहीं होगा किवल पढ़ना भी जबूरी है ठीक है कि लिखके रख दिया तहां के अब उसको देखने से कोई मतलब नहीं है तो ऐसा नहीं करना है आपके पास अभी तो कोई काम नहीं है आ मालो थोड़ी सी ज्यादा दे लगेगी ठीक है मतलब आप 20-30 मिनट में लिख लेते हो तो एक बार पीछे कर रिवाइस करो कि कल क्या पढ़ा था और जो फॉर्मूला आज यूज हो रहा है उसको भी देखो ठीक है पीछे साथ में ताकि तुमारी सीज़े भी रिवाइस हो पर रिजर्ट आए और बहुत सारे लोगों का मुझे देखने को मिले कि बहुत अच्छे नंबर आएंगे आप लोगों के तो वह सब बहुत अच्छा होने वाला है ठीक है कुछ इंट्रेस्टिंग होगा फिर वह अभी नहीं बताएंगी वह सर्प्राइज ही होगा अभी तो क्या कर सकते हैं हम लोग रिजर्ट आने के बाद बताया जाये गए जिनका अच्छा है उनके लिए या किसी के लिए भी क्या कर सकते हैं देखते हैं तो एकशियन यहाँ पर यह कोश्षन है ठीक ह् तो शुरुआ से देखते हैं ठीक है हम जानते हैं यह तो हमने इतार दिया गिवेंड ठीक है we know that हम जानते हैं यह फॉर्मूला हमने आपको सबसे पहले लिखवाया था x greater than n वाले में ठीक है जहां पर करवाया थे फॉर्मूली सुरुआत में देखना जाके फैक्टोरली वहा पर बताया था आपको यह फॉर्मूला आपको लिखना मिल जाएगा ठीक है वीडियो के सुरुआत में ही थोड़ा सा थोड़ा से के बाद ठीक है जहां पर पढ़ाया था वहाँ पर तो यह फॉर्मूला होता है फॉर्चिक लिए होता है तो हम यहां से x n की अगर value निकाले तो क्या निकल करके आएगी भाई यह into में दिया हुआ है ठीक है यह इधर into में है तो यह इनके upon में चले जाएंगे x of factorial n upon factorial n यही हो जाएगा की नहीं हो जाएगा ना as given ठीक अब यह दिया हुआ है दिया हुआ है वही लिख दिया अब x n की value तो हमको यह पता चल गई लिख सकते हैं भाई यही तो होते हैं और अब देखिए फिर से वही चीज जो अभी आपको बताई थी क्या delta of fx यह लिखा हुआ है की नहीं लिखा हुआ है ना आप दोनों तरफ integration कर दिया कर दिया कोई दिकत del fx का भी बताई fx हो जाएगा हो जाएगा ठीक x की power n का भी बताई था आपको x की power n का जो करेंगे तो x की power n plus 1 upon n plus 1 हो जाता है तो यहाँ x की power factorial n plus 1 upon n plus 1 ठीक और factorial यह n ऐसे ही रखा देखो मैं फिर से clear कर दूँ अगर आप लोग confuse हो रहे हैं तो बिलकुल नहीं होना है ठ तो उसके लिए थोड़ा सा sorry की time में मिल पाता है ना तो इस वज़े से ठीकें यहाँ पे x की power n plus 1 हो गया ठीके अपन n plus 1 यही इसका तो integration हो गया 1 upon यह जो factorial n है यह तो constant time था यह साथ में हुआ इसी का 1 upon factorial n इंट्रिकेशन x की power factorial n यही तो था तो इसका integration हुआ तो हमारा यह ह n plus 1 और यह factorial n पहले से था ठीके इतने चीज़े के लिए हैं तो आपको पता है कि n plus 1 का अगर factorial लिखना है तो आप कैसे लिखते हो भाई n plus 1 निकाल लिया फिर एक इससे कम करते हो मतलब n फिर दूसरा लिखना तो n minus 1 ऐसे तो करते हो एक कम कम करते जाते हो खोलते जाते हो त ठीके तो दो टम तक खोलें अगर अब देखो पढ़ा होगा सभी को पता होगा मुझे पता है बहुत मंदब हो सकता है किसी को ना आता तो इसलिए बताया दे रहें ठीके तो अगर factorial n plus 1 को खोलेंगे तो क्या आएगा n plus 1 तो निकल आया ठीके अब n plus 1 में से minus 1 करते हैं और factorial n ठीके तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसको हम 1 plus n plus 1 या 1 plus n का factorial लिख सकते हैं या नहीं तो वही हमने यहाँ पे लिख दिया है ठीके अब अभी आपको बताया था क्या होता है formula xcn का यही तो होता है x की power n upon factorial xn एक नेट एक एक सी एन factorial xcn का factorial x upon factorial n factorial n plus 1 यही तो होता है यह देखे यह formula है की नहीं है वही है या नहीं आप लोग खुदी देखिए xcn का यह formula है या नहीं formula क्या होता है यह होता है ठीके वह ncr का होता है वहने दोके से वह बोल दिया तो आप लोग इतना अरजस्ट कर लें ठीके यह जो ncn का होता है या xcn का होता है ठीके xcn का होगा जो उपर होगा ऐसे लिखेंगे ठीके वहने वह दूसरा वहाला formula बोल दिया तो आप लोग यह अरजस्ट कर लेंगे ठीके यह formula होता है ncx पराबर होता है factorial n upon factorial n minus x ठीके ठीके वह दूसरा होता है ठीके तो वह npr होता है जो हमने आप भी आपको बताया था वह npr का होता है मैं दिमार्ग में वही चला था मैं वही बोल दिया ठीके तो ncx का जो होता है तो यह क्या होता है factorial n upon factorial n minus x अब देखते हम आप यही लिखा हुआ है या नहीं ठीके आप लोग समझेगा थोड़ा सा ध्यान ना दो तो सब गरबर हो जाता है ठीके दिमार्ग में जो चला था भी बोल दिया ठीके तो formula क्या होता है axion का देखो ncx का अगर लिखते हैं तो होता है factorial n upon factorial n minus x मतलब इसका minus करके ठीके n minus x तो यही यहाँ पर लिखा वो जो भी इससे पहले बताया था वो npr का ठीके npr रख लीजेगा उसको अपने upset कर लीजेगा ठीके तो यहाँ पर इसक यहाँ पर क्या formula है यहाँ पर आपको दिख रहा है यह अगर इसको खोलो तो factorial x upon factorial अभी बताया xcn अगर लिखालना हो तो factorial x upon factorial n minus x यही तो लिखोगे तो यहाँ पर अगर हम लोग इसको इस टाइप से लिखेंगे तो यही तो आ जाएगा या नहीं आ जाएगा खुश से सो आस जादा ठक गये हैं इस वज़े से थोड़ा माइंड कम चला है तो आप उसको अपना आप अर्जिस्ट कर लीजेगा ठीक है अलाकि ऐसा कोई कमाई नहीं करी है थोड़ा सा बहार जाना पड़ गया था इस वज़े से ठीक है तो आप अपना देख लीजेगा मिलते अपन